राधे कृष्ण फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, अच्छे रहे, स्वस्थ रहे, मस्त रहे, बहुत बहुत खुश रहे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं मसाला क्रिस्पी भिंडी। तो फ्रेंड्स, ये भिंडी इतनी अच्छी बनती तो भिंडियों को हमने पहले से अच्छे से धुल के बीच से चीरा लगा के एक भिंडी की चार से पाँच पीसेस में कट कर लिया है, क्योंकि भिंडी हमारे पास छोटी छोटी तो उसके साथ साथ मैं आपको एक ट्रिक बता दूँ कि जो तेल हमारा इस टाइप के भिंडियाँ फ्राई करने वाले में तेल क्यों नहीं, कैसे नहीं ख़राब होगा, जितने इसकी भिंडियों को जो ये जो सीड्स हैं, बीज हैं, उनको हम साइड में कर लेंगे और इसके बाद में जितनी भिंडी बचेगी तो आपको फ्राई करने में आसानी रहेगी। जो तेल होता है हमारा फिर वो ज़्यादा फैलता नहीं है, मीन्स गंदा नहीं होता है, क्योंकि जब ये भिंडी के बीज है ना उसमें छोटे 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 तैरने लगते हैं तो ये जल जाते हैं और भी, और इसके बाद भिंडी हमारी क्रिस्पी हो नहीं पाती और ये ज़्यादा जल जाते हैं तो बहुत अलग सा वो आता है। तो चलिए यहाँ पर आपको बता दूँ, यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच बेसन ले रखा है, मिर्च लिया हुआ है, पाँच से छः मिर्च है जो हमने बीच से कट कर दिया, चीरा लगा दिया। एक हमारे पास नींबू है, तो आजकल के नींबू जो होते हैं काफ़ी रस निकलता है उनमें। तो यहाँ पर हमने जितने भिंडी के बीज थे इनको ये देखिए हाथ से इसे चलाएंगे तो निकल जाएंगे। तो यहाँ पर अब भिंडी के जो बीज है, है लेकिन कम दिख रहे हैं, वो ऐसे बीज हैं जो उसमें ज्वाइंट है, निकलेंगे नहीं। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले ऐड किया हुआ है हल्दी, हल्दी डाल देंगे। हल्दी डालने के बाद इसमें दूसरे मसाले ऐड करें, धनिया पाउडर डाल देंगे। ये देखिए धनिया पाउडर डालने के बाद यहाँ पर डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। तो ये मिर्च पाउडर तीखा नहीं है, बस अच्छा सा एक कलर आता है, तीखा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको ज़्यादा तीखा लगे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है आधा चम्मच गरम मसाला। इसके बाद इसको हम, हमने मिला लेना है अच्छे से। तो फ्रेंड्स, जो आपको बेल आइकन दिख रही है उसको प्रेस कर लीजिए और ऑल पर क्लिक कर लीजिए, इससे कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन आए। और यहाँ पर हमने दो चम्मच डाल दिया हुआ है बेसन भर के, थोड़ा सा भी बचा हुआ है उसको देखते हैं ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो अभी हमने यहाँ पर नींबू बिल्कुल भी नहीं डाला है। अच्छे से पहले मिलाने के बाद हमने नमक डाला है लास्ट में, नमक को लास्ट में ही डालें। और इसके बाद अभी भी हमने नींबू नहीं डाला है, पहले इसको अच्छे से मिला लेंगे। जितने की भिंडी में मॉइस्चर होता है उतने में जितने मसाले हो सके वो जितना हो सके उसमें आपस में लिपट जाए, मिल जाए, वो ज़्यादा अच्छा रहता है, जिसमें कि भिंडी हमारी ज़्यादा गीली ना हो और करारी बने, क्योंकि ये भिंडी अगर करारी नहीं बनती तो बेकार होता है। तो यहाँ पर हमने एक नींबू का जूस जो निकाला हुआ था उसको डाल लेंगे। इसके बाद हाथों से मिलाएंगे इसको।
तो यहाँ पर ये देखिए, देखते हैं पानी की मुझे ज़रूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर जो बचा हुआ नींबू का जूस था उसको भी डाल लेंगे। ये देखिए, फिर से इसको अच्छे से मिला लेंगे। अगर हमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती तो यहाँ पर पानी की ज़रूरत ना पड़े तो ना लीजिए। यहाँ पर अगर एक चीज़ और भी, अगर आप नींबू का जूस नहीं है आपके पास है, नींबू नहीं तो आप यहाँ पर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और बेसन की जगह पर कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने बेसन डाला, बेसन का जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर ये देखिए, आधे नींबू के जूस कितना हमने पानी लिया हुआ तो उसका भी मैंने आधा डाला है, मीन्स आधा चम्मच हमने नींबू का, सॉरी पानी डाला हुआ है। इसके बाद ये देखिए, हमें बाकी के पानी की ज़रूरत नहीं रह गई है, जो बचा हुआ पानी उसको हटा देंगे। ये देखिए बीज जो है बहुत, बस अब कुछ तो बीज एक आध दिखेंगे दिखेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो बचा हुआ पानी आपको दिखा दे, इतना हमने ज़रा सा पानी यूज़ हुआ, बाकी इतना हमने बच भी गया। मीन्स इतनी भिंडी मुझे आधी आधे चम्मच पानी लगा। और इसके बाद एक नींबू के जूस में ही सब पूरा ये अच्छे से मसाले इसमें लिपट चुके हैं। और यहाँ पर ये देखिए, इसको रख दिया हमने साइड में। मीन्स इसको रखने की ज़्यादा देर ज़रूरत नहीं है, जहाँ जब तक मैं मसाले मिला रही थी उतने टाइम हमने पैन में चढ़ा दिया हुआ था तेल, जिसमें कि अच्छे से गर्म होगा तेल हमारा जब तक लो फ्लेम पर अच्छे से जब तक हीट हो रहा था तब हमने मिला लिए सारे के सारे मसाले। और ये फ्रेंड्स भिंडी हमारी फैमिली को तो बहुत बहुत पसंद करते हैं हमारे घर में। और आपको कैसी लगती है बताइएगा। तो यहाँ पर एक भिंडी डाल करके सरसों का तेल हमने लिया, आप कोई सा भी वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को लाइक देखें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑल पर क्लिक कर लें। तो यहाँ पर हमने ये देखिए भिंडियों को कैसे डालना है, आप फैला के डालना है, एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल भी नहीं डालना। थोड़ी थोड़ी देर में आप पैन को हिला दीजिए। यहाँ पर आप किसी भी करछी का यूज़ ना करें, अगर यूज़ करते हैं तो भिंडियों का जो मसाला है वो इधर उधर छूटेगा। ऐसे ही आप थोड़ा सा पैन हिला दीजिए। इसके बाद में बाद में पलटें, जब इसमें थोड़ा सा करारापन ये देखिए अंदर से आने लगा है तो यहाँ पर ये देखिए अब इसको कर लेते हैं टर्न। टर्न करने के बाद आपको ये भी दिखा दें जो भिंडी में का, भिंडियों का जो मसाला है, तेल है, हल्का बहुत निकलेगा, बहुत ज़्यादा भिंडियों में नहीं निकलेगा, इसलिए हमने उसके सारे के सारे बीज निकाल दिए थे। टर्न करने के बाद ये देखिए तो भिंडी हमारी सच में बहुत करारी बनी हुई थी। तो यहाँ पर इसको करते हैं साइड में और इसको निकाल लेते हैं। इसको निकालेंगे एक टिश्यू पेपर में, जिसमें कि जितना एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो ऑब्जर्व कर लेगा और ज़्यादा नहीं चाहिए। तो भिंडियाँ तो करारी बनी थी, यहाँ पर मसाले छूटे, आप गौर से देख लीजिए, ना कि भिंडी के बीज, क्योंकि इसीलिए हमने भिंडी के बीज निकाल दिए थे। जब भी आप फ्राई करें तो गहरे बर्तन पे ना फ्राई करें, थोड़ा सा बॉटम का जो फैला हुआ रहेगा तो इसमें फ्राई बहुत अच्छी होती है इस टाइप से, इसलिए हमने कढ़ाई का यूज़ नहीं किया, पैन का यूज़ किया। तो इसी प्रकार से सारी भिंडियों को फ्राई।